अस्सलाम वालेकुम students, welcome to lecture number 24 of digital logic and design CS302। और इस लेक्चर को हम स्टार्ट करेंगे applications of edge trigger D flip flop से। तो डिफरेंट एप्लीकेशन है इसकी, जिसमें से फर्स्ट एप्लीकेशन यहाँ पे डिस्कस की हुई है data storage using D flip flop. मतलब d flipflop को यूज़ करके हम डाटा को स्टोर कर सकते हैं। तो उसके लिए एग्जांपल दी हुई है कि हमारे पास एक मल्टीप्लेक्सर है जिसके थ्रू हम पैरेलल डाटा को सीरियल में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो जब हमने पैरेलल डाटा को सीरियल में कन्वर्ट करना होता है तो इसमें यह हो सकता है कि हमारे पास एट बिट्स मौजूद हों और उन एट बिट्स को हमने सीरियल में कन्वर्ट करना है। तो हमारे पास एट बिट है तो वो इस तरीके से हो सकती हैं one zero one one zero zero one one. तो ये तमाम बिट्स वन बाय वन आगे ट्रांसफ़र होंगी सीरियल पे, मतलब पहले वन आएगा, उसके बाद ज़ीरो आएगा, फिर वन और वन, फिर इस तरीके से आगे ट्रांसफ़र होगा। तो कुछ देर के लिए ये वाला डाटा हमारे पास स्टोर होना चाहिए। ये डाटा स्टोर होगा तभी ये वन बाय वन आगे ट्रांसफ़र हो सकेगा। तो उस डाटा को स्टोर करने के लिए हम d flipflop यूज़ कर सकते हैं। सेम काम हम डी लैच के थ्रू भी कर सकते हैं, लेकिन लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि लैच के अंदर एक इनेबल का सिग्नल होता है। तो जितनी देर तक ये सिग्नल इनेबल रहेगा उस टाइम में अगर न्यू इनपुट आएगी तो ये जो पुराने वाली इनपुट है ये चेंज हो जाएगी और इसकी जगह पे न्यू डाटा आ जाएगा। जबकि जो फ्लिप फ्लॉप होते हैं वो सिर्फ पॉजिटिव एज या फिर नेगेटिव एज पे काम करते हैं। तो अगर हमारा ऐसा फ्लिप फ्लॉप है जो सिर्फ पॉजिटिव एज पे काम करता है, जब एक पॉजिटिव एज आ गया तो इसके बाद अगर डाटा चेंज भी हो जाए तो उसका इफेक्ट इस डाटा पे नहीं होगा जब तक हमारे पास नेक्स्ट पॉजिटिव एज नहीं आएगा, और उतनी देर में जो प्रीवियस डाटा है वो आगे सीरियल डाटा में कन्वर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो एप्लीकेशन डिस्कस की हुई है वो ये है कि synchronizing asynchronous input using D flip flop. अक्सर ऐसा होता है कि हमारे सर्किट के अंदर कुछ ऐसी इनपुट आ रही होती हैं जो कि क्लॉक के साथ सिंक्रोनाइज नहीं होती, जबकि हमारा जो सिस्टम है नॉर्मली वो क्लॉक पल्स के साथ काम करता है। तो फॉर एग्जांपल हम कोई कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं और उस पर हमने कोई इनपुट प्रोवाइड की है कीबोर्ड के थ्रू, तो जो कीबोर्ड है जब हम बटन प्रेस करते हैं तो वो क्लॉक के साथ अक्सर सिंक्रोनाइज नहीं होते। तो इस किस्म के इनपुट के साथ फिर d flipflop को अटैच कर दिया जाता है। तो फिर जो इस इनपुट के अगेंस्ट आउटपुट जनरेट होगी वो according to clock pulse generate होगी। जिस तरीके से ये एक सर्किट दिखाया हुआ है, मतलब यहाँ पे कोई स्विच है, ये कीबोर्ड का बटन भी हो सकता है। जब इस कीबोर्ड के बटन को हम प्रेस करेंगे और एंड गेट की जो आउटपुट जनरेट होगी वो अकॉर्डिंग टू क्लॉक नहीं होगी। तो उससे आप देख सकते हैं इस किस्म का प्रॉब्लम आ सकता है कि कुछ पल्सेज हमारे पास कंप्लीट नहीं होंगी, मतलब ये जो पल्स है इसकी विड्थ कंप्लीट नहीं है। सेम इस तरीके से ये जो पल्स है इसकी विड्थ भी कंप्लीट नहीं है, जबकि एक्चुअल जो पल्स विड्थ है वो इतनी होनी चाहिए। तो बहुत से सर्किट ऐसे होते हैं जिसके अंदर मिनिमम पल्स विड्थ मेंटेन ना हो तो सर्किट हमारे काम नहीं करते।
तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम ये कर सकते हैं कि जो हमारा स्विच होगा उसके साथ हम फ्लिप फ्लॉप को अटैच कर सकते हैं। इस तरीके से ये आप देख सकते हैं कि इसके साथ ये फ्लिप फ्लॉप अटैच हो गया और इसकी वजह से अब जो हमारे पास आउटपुट जनरेट होगी उसके अंदर जो पल्सेस हमारे पास आएंगी उनकी पल्स विड्थ कंप्लीट होगी और इसके अकॉर्डिंग सर्किट काम करेगा। मतलब कोई भी एसिंक्रोनियस इनपुट है उसको सिंक्रोनियस इनपुट में कन्वर्ट करने के लिए हम फ्लिप फ्लॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट एप्लीकेशन पर बताई हुई है कि parallel data transfer using D flipflop. मतलब अगर हम पैरेलल डाटा को एक जगह से दूसरी जगह पे सेंड कर रहे हैं तो उन तमाम बिट्स को सिंक्रोनाइज रखने के लिए फ्लिप फ्लॉप इस्तेमाल किया जा सकता है और फ्लिप फ्लॉप के थ्रू जितने भी बिट्स हैं वो एक ही इंस्टेंस में एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र होंगी। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस किया हुआ है S trigger J K flip flop, और ये वाला सेम टॉपिक हमने लास्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस किया हुआ, तो दोबारा से सेम बिल्कुल वही चीज़ इस लेक्चर में भी रिपीट की हुई है, तो इसको हम यहाँ पे स्किप करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक फिर है applications of S trigger J K flip flop. यहाँ पे डिफरेंट एप्लीकेशन डिस्कस की हुई है, जिसमें से फर्स्ट एप्लीकेशन है JK flip flop used as sequence detector. मतलब अगर हमारे पास कोई ऑपरेशंस हैं तो उन ऑपरेशंस का सीक्वेंस डिटेक्ट करने के लिए हम JK flipflop को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे इसकी ब्लॉक डायग्राम दी हुई है। इसके अंदर यह होगा कि जो के इनपुट है वो ग्राउंड के साथ कनेक्ट होगी। ग्राउंड के साथ कनेक्ट होने का मतलब है कि ये जीरो के साथ कनेक्ट होगी, और जो ए इनपुट है उस पर हम कोई सिग्नल प्रोवाइड करेंगे और जो बी इनपुट है ये एज क्लॉक इस्तेमाल की जाएगी। नेक्स्ट एप्लीकेशन जो यहाँ पे डिस्कस की हुई है वो है JK flip flop used as frequency divider. मतलब फ्रीक्वेंसी को डिवाइड करने के लिए JK flipflop को इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि कंप्यूटर के अंदर डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं और डिफरेंट कंपोनेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के ऊपर ऑपरेट हो रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल एक हमारे पास अगर फ्रीक्वेंसी है 10 किलो हर्ट्ज़ की, तो JK flipflop को हम यूज़ करके इस 10 किलो हर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी को डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज में डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ से हम एक 5 किलो हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी बना सकते हैं, इसी तरीके से 2.5 की बना सकते हैं और इस तरीके से 1.25 और जितनी भी हमें मज़ीद रिक्वायर्ड है वो इस JK flipflop को यूज़ करके हम बना सकते हैं। उसका तरीका यह होगा कि जो जे और के इनपुट्स हैं JK flipflop की उन्हें हम कंबाइन कर लेंगे। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि इस फ्लिप फ्लॉप की जे और के इनपुट्स आपस में कंबाइन है और इस पर 1 प्रोवाइड किया है। और हमें पता है कि JK flipflop पे जब हम 1 प्रोवाइड करते हैं तो ये टॉगल स्टेट में आ जाता है। मतलब जब भी क्लॉक पल्स आएगा तो इसकी इनपुट एक दफ़ा 0 होगी, फिर 1 होगी, फिर 0 होगी, फिर 1 होगी, तो इस तरीके से ये काम करेगा। तो यहाँ पे इसकी टाइमिंग डायग्राम के थ्रू आप देख सकते हैं कि जो ऊपर हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ रही है उससे हाफ फ्रीक्वेंसी जो है वो इसकी आउटपुट पे हमें मिल रही है। मतलब जब ये पॉजिटिव एज आएगा तो हमारे पास यहाँ पे 1 आ जाएगा। उसके बाद ये एक साइकिल कंप्लीट होगा, जब दोबारा पॉजिटिव एज आएगा तो हमारे पास 0 आ जाएगा। इस तरीके से नेक्स्ट पॉजिटिव एज पे फिर 1 आ जाएगा, फिर 0 आ जाएगा। और अगर यहाँ पे मैं क्लॉक की बात करूँ तो वो 1 0, मतलब जब ये 1 0 होता है तब हमारे पास एक 1 आता है, फिर उसके बाद जब 1 0 होता है तो हमारे पास 0 आता है, फिर वन ज़ीरो के केस में हमारे पास नेक्स्ट वन आ गया और इस तरीके से आगे वन ज़ीरो होगा तो फिर हमारे पास ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, उससे हाफ फ्रीक्वेंसी हमें इसकी आउटपुट पे मिल रही है। तो इस तरीके से फ्रीक्वेंसी को हम डिवाइड कर सकते हैं और इस तरीके से इसके आगे अगर हम और फ्लिप फ्लॉप्स लगा दें तो ये जो फ्रीक्वेंसी है ये मज़ीद डिवाइड हो जाएगी। मतलब अगर इससे आगे एक और फ्लिप फ्लॉप होगा तो उसकी आउटपुट कुछ इस तरीके से होगी कि वन और ज़ीरो। मतलब यहाँ पे अगर चार आउटपुट्स आ रही हैं तो उससे नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप की दो आउटपुट होंगी और इसके आगे अगर कोई फ्लिप फ्लॉप होगा तो उसकी एक आउटपुट होगी। तो आप देख सकते हैं कि इस जगह पे जो फ्रीक्वेंसी है उससे हाफ हमें यहाँ पे मिल रही है, इसके हाफ इस जगह पे आ जाएगी और इससे हाफ फ्रीक्वेंसी हमें उससे नेक्स्ट मिल जाएगी। वो चीज़ फिर यहाँ पे बताई गई है कि अगर दो फ्लिप फ्लॉप हम आपस में अटैच कर दें तो इसकी वजह से जो हमें फ्रीक्वेंसी मिलेगी वो कुछ इस तरीके से होगी, मतलब पहले ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है फिर उसके हाफ फ्रीक्वेंसी और फिर उससे ज़्यादा मज़ीद हाफ फ्रीक्वेंसी हमें मिल रही है। उससे नेक्स्ट जो एप्लीकेशन डिस्कस की हुई है वो है JK flip flop use as a shift register. इसको एज शिफ्ट रजिस्टर भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। शिफ्ट रजिस्टर ये करता है कि डाटा को शिफ्ट करता है। तो इस केस के अंदर अगर हमारे पास डाटा इस तरीके से हो कि क्यू थ्री आउटपुट भी ज़ीरो है, क्यू टू आउटपुट भी ज़ीरो है, क्यू वन भी ज़ीरो है, क्यू ज़ीरो भी ज़ीरो है और जो डाटा हमारे पास आ रहा है वो वन है। तो आप देख सकते हैं कि डाटा इन पे जो भी यहाँ पे डाटा आएगा उसके अपोजिट के इनपुट पे अप्लाई हो जाएगा। और JK flipflop की जब भी इनपुट वन होगी तो इसकी आउटपुट फिर वन आएगी। मतलब इस वक्त जो फर्स्ट बिट है वो वन है, बाकी तमाम जीरो जीरो हैं। जैसे इस पर एक क्लॉक पल्स आएगी तो ये जो इनपुट है इसकी वजह से यहाँ पे हमारे पास वन आउटपुट आ जाएगी। और ये जो ज़ीरो है ये जे पे अप्लाई हो रहा था तो इसकी वजह से नेक्स्ट आउटपुट भी ज़ीरो रहेगी और बाकी तमाम जितने आगे JK flipflop लगे हुए हैं उनके आउटपुट ज़ीरो ही रहेगी। अब नेक्स्ट क्लॉक पल्स में ये होगा कि न्यू डाटा हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा। ये जो JK flipflop है इसकी इनपुट पे इस वक्त अब वन मौजूद है, तो जैसे ही नेक्स्ट क्लॉक पल्स आएगी ये जो वन है ये इसके आउटपुट पे आ जाएगा और ये जो ज़ीरो था ये नेक्स्ट ट्रांसफ़र हो जाएगा और इस जगह पे ये जो न्यू डाटा था ज़ीरो वो यहाँ पे आ जाएगा। अब इससे नेक्स्ट क्लॉक पल्स जब आएगी तो इस वाले JK flipflop के इनपुट पे चूंकि वन है तो ये इसके आउटपुट पे आ जाएगा, जो पीछे वाला ज़ीरो है वो इस जगह पे आ जाएगा और पीछे से जो न्यू डाटा है वो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो वन शुरू पे यहाँ पे था एक क्लॉक पल्स के बाद वो इस जगह पे आ जाएगा, नेक्स्ट क्लॉक पल्स में वो नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप के आउटपुट हो जाएगा, उससे नेक्स्ट क्लॉक पल्स में वो क्यू टू के आउटपुट पे आ जाएगा और उससे नेक्स्ट क्लॉक पल्स पे वो क्यू थ्री की आउटपुट पे आ जाएगा। तो इस तरीके से डिफरेंट फ्लिप फ्लॉप्स को हम कंबाइन करके एक शिफ्ट रजिस्टर बना सकते हैं। उससे नेक्स्ट एप्लीकेशन यहाँ पे डिस्कस की हुई है JK flip flop use as counter. तो JK flipflop को काउंटर के तौर पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है।
JK flipflop को इस्तेमाल करके हम up counter भी बना सकते हैं और down counter भी बना सकते हैं। up counter का मतलब ये है कि जो काउंटर है वो स्टार्ट होगा ज़ीरो ज़ीरो से, उसके बाद आएगा ज़ीरो वन, फिर वन ज़ीरो और फिर उसके बाद वन वन, और उसके बाद दोबारा से ये रीसेट हो जाएगा क्योंकि ये दो फ्लिप फ्लॉप्स हैं तो टू बिट काउंटर होगा। इस तरीके से अगर हम तीन फ्लिप फ्लॉप्स को कंबाइन कर दें तो ये थ्री बिट काउंटर हो जाएगा। तो उस केस के अंदर ये फिर zero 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 one zero one zero zero one one और वन ज़ीरो ज़ीरो और इस तरीके से आगे काउंटिंग होगी। और इन्हीं फ्लिप फ्लॉप को यूज़ करके हम down counter भी बना सकते हैं। down counter होगा वन वन, फिर उसके बाद वन ज़ीरो होगा, फिर ज़ीरो वन होगा और फिर उसके बाद ज़ीरो ज़ीरो होगा। और इसी तरीके से थ्री बिट down counter भी हम बना सकते हैं। उसके अंदर one one one, one one zero, one zero one, one zero zero और इस तरीके से यहाँ पे डाउन काउंट चलेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं कि दो फ्लिप फ्लॉप्स हैं और दोनों फ्लिप फ्लॉप की जो इनपुट है जे और के वो वन से कनेक्ट है, मतलब इन दोनों की जो आउटपुट है वो शुरू में ज़ीरो और ज़ीरो आ रही होगी। और ये जो फ्लिप फ्लॉप हैं इन्हें जो क्लॉक प्रोवाइड किया गया है वो नेगेटिव क्लॉक प्रोवाइड किया हुआ है। तो जब फर्स्ट हमारे पास एक क्लॉक पल्स आएगी उसका नेगेटिव पोर्शन आएगा तो उस टाइम में हमारे पास जो फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप है इसके आउटपुट चेंज होके वन हो जाएगी। और यहाँ पे जो क्लॉक अप्लाई हो रहा है वो फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट यहाँ पे एज क्लॉक प्रोवाइड हो रही है, मतलब यहाँ पे आउटपुट ज़ीरो थी और ज़ीरो से वन हो गई है। तो इस वक्त हमारे पास पॉजिटिव ट्रांजैक्शन हो रही है क्लॉक की, जिसकी वजह से सेकंड फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट जनरेट नहीं होगी। मतलब जो फर्स्ट आउटपुट थी हमारे पास वो यहाँ पे थी ज़ीरो ज़ीरो। अब जब ये एक क्लॉक आया इसके बाद जो हमारे पास आउटपुट होगी है वो है वन ज़ीरो। उसके बाद फिर जब यहाँ पे नेक्स्ट क्लॉक की नेगेटिव ट्रांजैक्शन होगी तो फिर दोबारा से इस फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट चेंज होगी, वन से ज़ीरो हो जाएगी। और ये ज़ीरो जब इस जगह पे आगे अप्लाई होगा, मतलब यहाँ पे भी एक नेगेटिव ट्रांजैक्शन हो रही है, तो तब सेकंड फ्लिप फ्लॉप की जो आउटपुट है वो वन हो जाएगी। मतलब नेक्स्ट सीक्वेंस अब जो जनरेट हो रहा है वो है ज़ीरो वन। उसके बाद नेक्स्ट क्लॉक की जब नेगेटिव ट्रांजैक्शन होगी तो दोबारा से इसकी आउटपुट हो जाएगी वन। तो अब यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन हुई है वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ हुई है, तो इसकी आउटपुट चेंज नहीं होगी। तो यहाँ पे अब जो हमारे पास आउटपुट आ रही है वो फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप की वन है और उसके बाद जो सेकंड फ्लिप फ्लॉप है उसकी आउटपुट भी वन है। ये जो आपके सामने सर्किट है ये up counter का सर्किट बना हुआ है। इसी को अगर हमने down counter में कन्वर्ट करना हो तो हम ये करेंगे कि जो नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप है उसकी जो क्लॉक पल्स है उसको हम क्यू से डिस्कनेक्ट कर देंगे और इसको हम कनेक्ट कर देंगे क्यू बार से। तो उस केस के अंदर यहाँ पे जो सीक्वेंस जनरेट होगा वो down counter का सीक्वेंस जनरेट होगा। और इसी के नीचे टाइमिंग डायग्राम दी हुई है। तो टाइमिंग डायग्राम में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारे पास आउटपुट आ रही है वो है ज़ीरो वन, फिर उसके बाद है वन ज़ीरो और फिर है वन वन, उसके बाद दोबारा से रीसेट हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो और फिर ज़ीरो वन, वन ज़ीरो और फिर उसके बाद वन वन।
तो इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर एंड होता है। इस लेक्चर के अंदर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अल्लाह हाफिज़।